प्रेवी साथ यो ये रागनी शेख ताराचन के किश्चे से जव ताराचन के ट्रोटा जाता है अपने इंगलोते पुच्टर को गिर्मी रखने के लिए मंसा सेख के यहां फूंक जाता है मंसा सेख में बढ़ा अगर किया और जब उसका हाल चाल बुजिया अब तो ताराचन एक बात्त द्वरा किस तरह से शेख से कहता है और आए पंडित लख्मी चंदीने इस रागनी को किस तरह से बेज़ दिया और के बताया पंडिना हो रे लाला जी हो रे लाला जी एक चीज से अने मोली इसने पहरे दार ले तोटे मैं मरूं सो मेरी दाया कर ले चीज से मोली इसने कहने दार ले तोटे मैं मरूं सो मेरी दाया कर ले हो रे लाला जी हो रे लाला जी एक चीज से मोली इसने कहने दार ले तोटे मैं मरूं सो मेरी दाया कर ले तोटे मैं मरूं सो मेरी दाया कर ले वसे ठिके तोड़ा हो गया खाइने और पीने का अपना रस्ता को हूँ मैं मरने और दीने का मरने और दीने का ओ लाला जी ओ लाला जी बिगडी मैं हीडे काच और लून धर ले हो टोटे मैं मलो सो मेरी दया कर ले हो आदनी भाई लाल सीम यादव और जित्तू सरपंच लाल सीम यादव जी का और जित्तू सरपंचा का बहुत बहुत अनवाद ओ खोश ना सके था कोई मेरी भोलवाडी ने सब दन माया खोती मेरी किसमत माडी ने ओ लाला जी ओ लाला जी बंदे की मिगाडी मैं समार हार ले हो तोटे मैं मरो सो मेरी तया कर ले बड़े भाई बवलो हुड़ा जी रेयालपुर से जो इस रागणी पर खुशो करके इकीस रुपे से सम्मान कर रहे हैं बहाई बवलो हुड़ा जी का बहुत हुआ धन्वाद और बहाई समुदर पहलवान पलवर दो हजार पर देकर गर्वाइटी का सम्मान पहलवान साब का बहुत हुआ धन्वाद एक वजोर राखता आलिए सम्मान गुजारा करे थे गणे मारे सारे लाग के दूम की मजदार में नाव के नारे लाग के ओ लाला जी ओ लाला जी तेरे काट के सहारे लग के लोहा कर ले ओ ओ तोटे मैं मरो सो मेरी दया कर ले शिरी खजान से मियादव मम्ता प्रापर्टी बाकी पुलवावणा इकतीस तुर पे से सधी कलागाव का समादवे है राल साथ का बहुत बहुत धन्वादिक वाल जोट आठाली हो जागाए शिरी लखमी चंदे गुरू की वानी शित में धारेगा लखमी चंदे गुरू की वानी शित में धारेगा तोटा रोके चाल्या जाके जीते मालेगा ओ लाला जी ओ लाला जी तोटे मैं मरो सो मेरी दाया कर ले ओ लाला जी तोटे मैं मरो सो मेरी दाया कर ले ओ तोटे मैं मरो सो मेरी दाया कर ले ओ लाला जी तोटे मेरी दाया कर ले ओ ले ओ